आज हम स्टैंडर्ड टेंथ Geography का चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है location and extent start करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे सारे नए नए वीडियोस मिल जाए। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जिसको अगर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे नए नए वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो चलो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे प्रीफेस दिया हुआ है, अगर आपको ये पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो। तो भी मैं आपको बता देता हूँ इसमें क्या दिया हुआ है। इसमें दिया है कि ये सब आप रीड कर सकते हो। यहाँ पे दिया है कि Geography पढ़ने के लिए हमें क्या-क्या स्किल्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ऑब्जर्वेशन, आपको ऑब्जर्व करना आना चाहिए, अपने सराउंडिंग्स को आपको ऑब्जर्व करना आना चाहिए। क्लासीफाई, आपको हर एक चीज़ को अलग-अलग कैटेगरीज में क्लासीफाई करना आना चाहिए कि एक लैंडफॉर्म कैसा है, एक टाइप का फॉरेस्ट टाइप का और, और भी चीज़ें, फ्लोरा एंड फौना, ये सब भी आपको Geography में क्लासीफाई करने आनी चाहिए। डिफ्रेंशिएशन मतलब अगर आपको एग्जांपल दूँ तो ये, ये मानो एक स्ट्रक्चर है, ये बड़ा सा ये स्ट्रक्चर है और ये ऐसे छोटे-छोटे वैसे स्ट्रक्चर है। तो इसको देख के आपको ये बोलने आना चाहिए कि ये एक माउंटेन है, ये जो बड़ा सा स्ट्रक्चर है, और ये हिल्स है। तो ये कैसे आपको डिफ्रेंशिएट किया आपने, तो ये डिफ्रेंशिएशन आपको आना चाहिए। और समझ लो मैंने आपको दो फॉरेस्ट भी दे दिए और दोनों फॉरेस्ट ग्रीन है, दोनों में आपको बहुत ही ज़्यादा घनी हरियाली दिख रही है, पर आपको मुझे बताना है कि एवरग्रीन फॉरेस्ट कौन सा है। तो आपको तो दोनों ही ग्रीन दिख रहे हैं, आपको ये कैसे पता चलेगा कि आपको इसके लिए पता रहना चाहिए कि एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर कौन-कौन से पेड़ उगते हैं, वहाँ पे क्या-क्या वाइल्ड लाइफ रहती है। ये सब अगर आपको पता है तो आप दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि कौन सा एवरग्रीन फॉरेस्ट है और कौन सा नॉर्मल फॉरेस्ट है। तो कंपैरिजन, कंपैरिजन भी आपको करने आना चाहिए। दो बीच के बी-, दो चीज़ के अगर आप बीच में कंपैरिजन करोगे तो स्टडीज़ भी इजी हो जाती है और दोनों चीज़ के सारे कैरेक्टरिस्टिक भी हमें पता चल जाते हैं। और graph, diagrams and map reading, ये तो ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे ये पूरी 10th Std में, क्योंकि हमें जगह जगह पर ढेर सारे ग्राफ, डायग्राम और मैप रीडिंग के क्वेश्चन मिलते रहेंगे जिन्हें हमें अच्छे से करना है। इवैल्यूएशन, एक पर्टिकुलर टॉपिक को आपको इवैल्यूएट करने आना चाहिए। एनालिसिस, जब आप एनालिसिस करोगे तभी आपको सारी चीज़ें कंपेयर करनी आएगी, ऑब्जर्व, क्लासीफाई, ये सब आपको तभी आएगा जब आप एनालिसिस करोगे। तो ड्राइंग कंक्लूजन, आपको खुद की कंक्लूजन ड्रॉ करनी आनी चाहिए एक पर्टिकुलर चीज़ सिनेरियो को देख के। प्रेजेंटेशन, आपको प्रेजेंट करनी भी आना चाहिए आपने जो भी इंफॉर्मेशन गैदर की है। क्रिटिकल थिंकिंग, जब आप क्रिटिकल थिंकिंग करोगे तभी आपको पॉसिबल है कि आप ये सारी चीज़ें कर पाओगे। तो क्रिटिकल थिंकिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको एक अपने तरीके से सोचना पड़ेगा हर एक चीज़ के बारे में। यहाँ पे और दिया है कि हम दो कंट्रीज़ के कंपैरिजन के साथ हम ये पूरी बुक पढ़ने वाले हैं, मतलब क्या, इंडिया और ब्राज़ील। तो मैं आपको बताता हूँ सिर्फ ब्राज़ील को ही क्यों लिया गया है पूरे इंडिया के कंपैरिजन के लिए। तो ये साल हम रिवीजन करने वाले हैं अपने सारे कंसेप्ट्स का इन्हीं दो कंट्रीज़ के कंपैरिजन के टर्म्स में।
तो यहाँ पे तो इस चैप्टर का नाम है Locationandextent. तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो हमें दो कंट्रीज़ दिए, ये है इंडिया, ये है ब्राज़ील। तो अगर आप देखोगे तो पूरी बुक में सिर्फ इंडिया और ब्राज़ील के कंपैरिजन के टर्म्स में ही हम लोग ने सारे चैप्टर्स को, अ, देखा है। तो मतलब कि हम इंडिया और ब्राज़ील के कंपैरिजन करके ही सारी कैरेक्टरिस्टिक दोनों कंट्रीज़ की पढ़ेंगे। तो ऐसा क्यों किया गया कि इंडिया के कंपैरिजन में सिर्फ ब्राज़ील को लिया गया? अ, तो आप सोचोगे कि और भी बहुत सारी कंट्रीज़ थी, ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि इंडिया भी एक डेवलपिंग कंट्री है, ब्राज़ील भी एक डेवलपिंग कंट्री है। तो कंट्रीज़ तीन तरीके में, अ, क्लासीफाई की जाती है, एक अंडर डेवलप्ड कंट्री, एक डेवलपिंग कंट्री और एक डेवलप्ड कंट्री। तो इंडिया और ब्राज़ील दोनों डेवलपिंग की कैटेगरी में आते हैं। तो सिर्फ यही नहीं, अगर हम इंडिया और ब्राज़ील का ट्रेड, इकोनॉमी, एग्रीकल्चर ये सब भी देखें तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी देखने को मिलती है, इसीलिए इंडिया के कंपैरिजन में ब्राज़ील को चूज़ किया गया। तो चलो भी आगे देखते क्या दिया है। तो यहाँ पे हमें इन दोनों कंट्रीज़ के नाम, नेम्स को आइडेंटिफाई करना था। तो हम लोग ने तो पहले ही नाम जान लिया, तो चलो इसके क्लूज़ देखते हैं। तो ये क्लू क्या है, second largest populated country in the world. ये क्या है, इंडिया। इंडिया है सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री। तो ये सारे आपको जो क्लूज़ है ये भी आपको याद रखने, शायद से आपको, अ, फिल इन द ब्लैंक्स या चूज़ द करेक्ट ऑप्शन में आ सकता है। तो famous for spices in the world, ये भी इंडिया ही है। इंडिया के स्पाइसेस पूरे वर्ल्ड में एक्सपोर्ट किए जाते हैं। तो cricket is a popular sport, तो आप तो जानते हो कि क्रिकेट का कितना ज़्यादा क्रेज़ इंडिया में रहता है। तो क्रिकेट एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर स्पोर्ट है इंडिया का। फेमस फॉर सांबा डांस, तो अभी चलो ये इंडिया के क्लूज़ हो गए। अभी फेमस फॉर सांबा डांस, तो सांबा डांस एक तरीके का डांस है जो ब्राज़ील में बहुत ज़्यादा फेमस है। तो ये भी आपको याद रखना है कि सांबा डांस बहुत ज़्यादा फेमस है ब्राज़ील में। तो अभी known as coffee pot of the world, तो जो अगर हम देखेंगे तो पूरे वर्ल्ड का जो 40% कॉफ़ी प्रोडक्शन है वो सिर्फ और सिर्फ ब्राज़ील में होता है, क्योंकि वहाँ की लैंड बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, तो इसीलिए ब्राज़ील को बोला जाता है coffee pot of the world. और ये क्या है, football is a very popular sport. तो आप देखोगे कि जैसे क्रिकेट का क्रेज़ इंडिया में बहुत ज़्यादा है, वैसे ही ब्राज़ील में फुटबॉल का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है। आपने तो नाम सुने रहेंगे नेमार, रोनाल्डिनो, पीली, ये सारे के सारे ब्राज़ीलियन फुटबॉलर्स थे। तो चलो ये हम लोग ने पढ़ लिया, आपको ये सारे जो क्लूज़ है ये भी आपको याद ही रखने हैं। तो यहाँ पे देखते हैं सेकंड पेज पे क्या दिया है, सेकंड और थर्ड पेज पे इंडिया और ब्राज़ील का एक मैप दिया है और इसी मैप को हम लोग को पढ़ के सारे क्वेश्चन के आंसर्स देने हैं यहाँ पे जो दिए हुए हैं, इन क्वेश्चंस के आंसर और यहाँ पे दिए ये सारे हम लोग को आंसर दे करने हैं। तो इससे पहले थोड़ा इन्फॉर्मेशन दिया है दोनों कंट्रीज़ के बारे में, वो पढ़ते हैं। Name of the country Republic of India, ये हमारी कंट्री का नाम है, हमारा कैपिटल है न्यू दिल्ली, और यहाँ पे हमें इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी है, Locationextent एंड बाउंड्रीज।
तो सबसे पहले देखते हैं India is located in the northern and eastern hemisphere of the earth तो देखो, ये आपको रटना नहीं है, आपको ये अच्छे से समझना है नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर मतलब क्या। तो ये आपको शायद यहाँ से अच्छे से समझेगा। हम्म। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करूँ सॉरी ये एक लाइन और यहाँ पे एक और लाइन। तो देखो, ये हमारा पूरा वर्ल्ड और ये पूरा वर्ल्ड डिवाइडेड है चार हेमिस्फीयर्स में। ये है हमारा नदन, मैं नदन को एन से डिनोट कर रहा हूँ, नदन एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर, और ये हमारा नदन एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर। ये क्या है हमारा? ये हमारा सदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर और ये है सदर्न एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर। तो अगर आप देखोगे, ये हमारा नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये है हमारा वेस्ट। तो देखो यहाँ पे क्या है, ये नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर आपको कैसे पता चला कि ये तो है नदर्न एरिया में और ये ईस्टर्न पार्ट, तो इसीलिए नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर, ये वेस्टर्न पार्ट में तो ये नदर्न एंड वेस्टर्न, तो ये सिमिलरली ये भी है सदर्न एंड वेस्टर्न पार्ट और ये सदर्न एंड ईस्टर्न पार्ट। तो ये हमारा वर्ल्ड ऐसे चार हेमिस्फीयर्स में डिवाइडेड है। इंडिया कहाँ पे पड़ता है? वहाँ पे लिखा था नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर। ऐसा क्यों किया? क्योंकि इंडिया यहाँ पे लाई करता है, इंडिया नदर्न हेमिस नदर्न पार्ट में लाई करता है और वो भी ईस्टर्न साइड, मतलब है इंडिया कहाँ है? India northern and eastern hemisphere में। तो यहीं पे अगर मैं आपको ब्राज़ील का बता दूँ तो ब्राज़ील, तो आप देखोगे कि ब्राज़ील का कुछ पार्ट, ये हमारा ब्राज़ील है। अगर आप देखोगे तो ब्राज़ील का कुछ part western northern and western hemisphere में लाई करता है और ज़्यादातर part southern and western hemisphere में लाई करता है। तो ये आपको याद रखना है अच्छे से कि ब्राज़ील का कुछ पार्ट लाई करता है नदर्न एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर में और ज़्यादातर पार्ट लाई करता है सदर्न एंड वेस्टर्न हेमिस्फीयर में। तो अगर आप कभी भी ये भूलो तो अपने माइंड में ये बना लो, ऐसा जैसे मैंने बनाया है उसमें इंडिया को तो आप याद ही रखना है कि नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है क्योंकि इंडिया इधर पड़ता है नदर्न रीजन में और ईस्टर्न पार्ट में, और ब्राज़ील, ब्राज़ील का कुछ पार्ट सदर्न रीजन और वेस्टर्न पार्ट में और थोड़ा सा पार्ट खाली northern region and western part में। तो इससे ही आपको अच्छे से याद रहेगा कि ऐसा क्यों दिया है। तो चलो अभी ऊपर चलते हैं। तो अब मुझे लगता है आपको समझा रहेगा कि ऐसा क्यों दिया है कि इंडिया लाई करता है नदर्न एंड वेस्टर्न पार्ट में, क्योंकि इंडिया हमारा यहाँ पर है।
ठीक है, and it is located in the southern part of Asian continent. Southern part of Asian continent, इसको भी आपको समझना है। देखो गलती से भी अगर आप इसको रट्टा मारने जाओगे ना तो अगले दिन अगर बुक उठाओगे आप भूल जाओगे। तो जैसे मैंने समझाया है अगर आप वैसे समझ के पढ़ोगे तो आपको, आप ये कभी भी नहीं भूलोगे। तो मैं आपको ये बता दूँ कि सदर्न पार्ट क्यों है, एशिया के सदर्न पार्ट में क्यों है, क्योंकि अभी देखो ये जो इतना पार्ट है ये हमारा एशिया। तो अगर हम एशिया को भी डिवाइड करें, ये एशिया का नदर्न पार्ट, ये एशिया का सदर्न पार्ट, ये है वेस्टर्न पार्ट और ये है ईस्टर्न पार्ट। तो इंडिया किधर लाई कर रहा है? एशिया के सदर्न मोस्ट पार्ट में। अगर पूरे वर्ल्ड को, पूरे वर्ल्ड का हम लोग देखा जाए तो ये पूरा का पूरा एशिया लाई करता है नदर्न एंड ईस्टर्न पार्ट में। पर अगर हम सिर्फ और सिर्फ एशिया को हम लोग देखें तो इंडिया एशिया के सदर्न पार्ट में लाई करता है। इसीलिए ऐसा कहा गया है कि इंडिया लाई करता है नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर में और southern part Asia, Asian continent के सदर्न पार्ट में लाई करता है, क्योंकि देखो इंडिया इधर नीचे है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये अभी समझा रहेगा। और यहाँ पे आपको छोटा, हाँ, तो यहाँ पे आपको थोड़े बहुत स्टेट के आप नाम याद रख लो तो आपको मैप मार्किंग में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। ये थोड़े ऐसे स्टेट्स के नाम याद कर लो। इंडिया में तो आपको सारे स्टेट के नाम याद करने हैं, ब्राज़ील में थोड़े बहुत को अगर आप कर लोगे तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे हम भी with the help of figure 2.1 find the extent of mainland India, fill in the degree, fill in the values in degrees in blank spaces. तो ये हमें देख के तो मालूम पड़ने नहीं वाला, पर हमें कुछ वैल्यूज़ हमें पता है जो हमें यहाँ पे लिखनी है। तो ये मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, इसके लिए कोई भी शॉर्टकट नहीं है अनफॉर्चुनेटली, पर आपको ये याद रखना पड़ेगा। तो देखो कैसा है कि मैं यहाँ पे आपको जो भी वैल्यूज़ दे रहा हूँ वो आप अच्छे से एक पेपर पे लिख लो और उसको कहीं पे चिपका लो, ताकि आप हर दिन इसको देखते रहोगे। अगर आप इसको हर दिन देखोगे तो आपको वैल्यूज़ याद हो जाएंगी। तो देखो सबसे पहले क्या है ये, अ, इंडिया लाइस, तो ये क्या है, dash degree four minute north to dash degree six minute north latitude. तो मैं आपको बता दूँ लॉन्जिट्यूड एंड लैटिट्यूड क्या होते हैं। तो समझ लो ये हमारा अर्थ, और यहाँ पे आपने तो शायद पिछले स्टैंडर्ड्स में ये पढ़ा रहेगा कि ये क्या है। ऐसे हमारा अर्थ ढेर सारे लॉन्जिट्यूड्स और लैटिट्यूड्स में ऐसे डिवाइडेड है हमारा अर्थ, Location को और प्रिसाइज बनाने के लिए। तो ये जो ऐसी लाइंस है, जो ऐसी जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है, इन्हें हम लैटिट्यूड्स बोलते हैं। ये हमारे लैटिट्यूड, ठीक है। और, और ये जो हमारे वर्टिकल लाइंस है, इन्हें हम लॉन्जिट्यूड्स बोलते हैं।
ये हमारे लॉन्जिट्यूड्स। ठीक है, तो आपको ये समझ गया रहेगा। तो अभी हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देखो ये क्या दिया है हमें, हमारा इंडिया लाई करता है eight degree, eight degree four minute north to thirty seven degree six minute north latitudes. और यहाँ पे अगर हम लॉन्जिट्यूड देखें तो मैं ये यहाँ पे लिख रहा हूँ, अगर हम इंडिया का लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट देखें तो वो लाई करता है sixty eight degree seven minute east to ninety seven degree twenty five minute east longitude. तो देखो ये जो वैल्यूज़ है ये आपको अच्छे से याद रखनी है। तो ये, ये वैल्यूज़ अगर आपको याद नहीं रह रही है तो क्या करो आप कि ये जो मैंने आपको दिया है ये आप एक पेज पे लिख लो, इंडिया का और ब्राज़ील दोनों का लॉन्जिट्यूडनल, लॉन्जिट्यूडनल और लैटिट्यूडनल एक्सटेंट आप एक पेज पर लिख लो और कहीं पर चिपका दो जहाँ पे आपकी नज़र हमेशा पड़ती रहती है। तो जब जब आप इसको देखते रहोगे आपका ये हमेशा रिवाइज होते रहेगा, फिर आपको ये परमानेंटली आपके दिमाग में स्टोर हो जाएगा। तो ये इसका यही एक तरीका है। तो यहाँ पे कोई भी हमारे पास ट्रिक भी नहीं है इसको याद करने की, तो आपको ये ऐसे ही याद रखना पड़ेगा। तो ये मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन कौन से टर्म्स में दिया हुआ है। तो ये है eight degree four minute to, uh, four minute north to thirty seven degree six minute north latitude. तो इसका ये मतलब है कि सर लो ये हमारा इंडिया इतने पार्ट में लाई कर रहा है, ये जो दो लैटिट्यूड है, ये दो लैटिट्यूड यहाँ पे है एट डिग्री फोर मिनट, ये हमारा जो लैटिट्यूड इसका Location, और यहाँ अगर हम नीचे देखें तो ये दिया है thirty seven degree six minute north latitude. देखो ये अभी आपको समझा रहेगा। और समझ लो इंडिया का ये है, ये हमारा यहाँ से गुजरात आ रहा है और यहाँ पे हमारे आसाम और मिज़ोरम है। तो ये, ये तो आपको पता चल गया ऐसा क्यों दिया है, ये eight degree four minute north latitude और thirty seven degree six minute north latitude के बीच में भी लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट देखते हैं। तो ये आपको बताया था मैंने, ये स्ट्रेट लाइन, ये जो स्ट्रेट लाइन से ये हमारे लॉन्जिट्यूड। तो यहाँ पे जो दिया हुआ है, तो यहाँ पे है हमारा sixty eight degree seven minute east to ninety seven degree twenty five minutes east longitude. तो आपको ये समझा रहेगा कि हम, हमने इंडिया को कैसे इन दोनों के बीच में रखा है। तो मुझे लगता है आपने ये नोट कर लिया रहेगा। और यहाँ पे थोड़े से और हमें इन्फॉर्मेशन दी है। Indira point is the southern most tip of India. तो जो इंदिरा पॉइंट है ये इंडिया के सदर्न मोस्ट, मतलब इंडिया के सदर्न मोस्ट पार्ट। तो यहाँ पे मतलब ये इंडिया है हमारा, और यहाँ पे सदर्न मोस्ट पार्ट मतलब यहाँ पे, यहाँ का जो सदर्न मोस्ट पार्ट है इसका नाम है इंदिरा पॉइंट। और इसके हमारे, हमें क्या दिया है ये, इसकी लोकेशन दी है six degree forty five minute north parallel. ये आपको याद रखना है अच्छे से, इसकी ये जो लोकेशन है और ये इंदिरा पॉइंट हमारा सदर्न मोस्ट पार्ट है, ये आपको याद रखना है। तो अभी हमें क्या दिया है, यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया है कि observe the figure, identify the countries and water bodies around India and complete the table in your book. तो हम लोग को इस टेबल को कंप्लीट करना है। तो मैं आपको ये दे देता हूँ, हो सकता है कि आपके एग्जाम में आ जाए, तो मैं आपको ये सारी कंट्रीज़ के नाम और सारे सीज और ओशन जो भी इंडिया के साइड पड़ते हैं आपको लिख के देता हूँ, आप भी यहाँ पे नोट कर लो मेरे साथ ही। तो यहाँ पे हमें क्या देखना है कि इंडिया के ईस्टर्न साइड में कौन सी कंट्रीज़ लाई करती है या और उसके साथ साथ कौन से सीज या ओशन लाई करते हैं। तो चलो हम लोग मैप की तरफ चलते हैं। तो ये देखो मैप में यहाँ पे हमारा ईस्टर्न पार्ट, ये हमारा ईस्ट, हमारे ईस्ट में कौन सी कौन सी कंट्रीज़ है। तो सबसे पहली कंट्री अगर हम देखेंगे तो म्यांमार है, फिर है बांग्लादेश। ये हमारे ईस्टर्न साइड में ये सिर्फ दो ही कंट्रीज़ है, क्योंकि ये, ये जो चाइना, नेपाल और भूटान है ये हमारे ईस्टर्न साइड में नहीं पड़ते हैं। तो हमें दो कंट्रीज़ मिल गई, म्यांमार और बांग्लादेश। अभी, अभी देखते ही कहीं कोई सी या ओशन तो नहीं है हमारे ईस्टर्न पार्ट में। तो अगर हम देखें तो ईस्टर्न पार्ट में हमें एक सी दिख रहा है जिसका नाम है बे ऑफ बंगाल, तो हम लोग इसको भी लिख सकते हैं। तो चलो यहाँ पे लिखते हैं, इंडिया के ईस्टर्न मोस्ट पार्ट में हमें मिलता है म्यांमार, कंट्रीज़ का नाम है म्यांमार, फिर है बांग्लादेश, और जो हमारा एक सी पड़ता है उसका नाम है बे ऑफ बंगाल। तो ये आप इस कॉलम में लिख लो। तो इस कॉलम के बाद से मैं आपको सिर्फ मार्क करा लेता हूँ, आप कॉलम को फिल कर लेना। तो अभी हमें ये हो गया। अभी हम चलते हैं नदर्न पार्ट में, इंडिया के नदर्न पार्ट में। तो अगर अभी हम देखें तो इंडिया के नदर्न पार्ट में कौन सी कौन सी कंट्रीज़ या ओशन देखेंगे। यहाँ पे चाइना है, नेपाल है और भूटान। इतनी कंट्रीज इंडिया के नदर्न पार्ट में लाई कर रही है। और इंडिया के नदर्न पार्ट में हमें कोई ओशन या सी तो दिख नहीं रहा, मतलब कि कोई ओशन सी नहीं है, बस यही तीन कंट्रीज़ है हमारे पास। तो ये आप वहाँ पे नोट कर लो इन तीन कंट्रीज़ का नाम। तो अभी क्या दिया हमें, इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में, इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में क्या क्या लाई कर रहा है, हमें कंट्रीज़ का नाम दिख रहा है अफगानिस्तान, देखो यहाँ से इंडिया से जुड़ी हुई है तो इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में, पाकिस्तान इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में है। और अगर हम कोई सी या ओशन देखें तो हमें एक ओशन सी दिख रहा है जिसका नाम है अरेबियन सी। तो आपको उस कॉलम में लिखना है पाकिस्तान, अफगानिस्तान और अरेबियन सी इंडिया के वेस्टर्न पार्ट में। और सदर्न पार्ट, तो सदर्न पार्ट में हमारे पास सिर्फ एक ही कंट्री है सो अगर हम दूर देखें तो हमें और भी कंट्रीज़ मिलेंगी। तो यहाँ पे हमें दो कंट्रीज़ देखने मिल रही है, एक है श्रीलंका और यहाँ पे दिया है इंडोनेशिया। और अगर एक ओशन देखें तो हमें पूरा का पूरा इंडियन ओशन दिख रहा है। तो यहाँ पे उस कॉलम में सदर्न पार्ट वाले कॉलम में आप लिख सकते हो श्रीलंका, इंडोनेशिया और इंडियन ओशन। तो चलो यहाँ पे हमारा इंडिया का पार्ट कंप्लीट हो गया। अभी चलते हैं ब्राज़ील पर। तो ब्राज़ील क्या है? Name of country Federative Republic of Brazil, name of capital Brasilia. तो यहाँ पे अभी हम ब्राज़ील के Location, extent एंड बाउंड्रीज के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको जैसे बताया था, यहाँ पे लिखा हुआ है some part of Brazil lies in the northern hemisphere while most of it lies in the southern hemisphere. तो मैंने आपको बताया था ऐसा क्यों है। तो यहाँ पे चलो, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। यहाँ पे ये जो लाइन है ये है हमारी इक्वेटर। ये जो लाइन है ये पूरे वर्ल्ड को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है। ये हमारी एक इमेजिनरी लाइन जिसे हमने सोचा है। तो इस इक्वेटर के ऊपर है ये नदर्न पार्ट और नीचे है सदर्न पार्ट। तो अगर आप देखोगे तो most of the Brazil southern hemisphere में लाई कर रहा है, बस थोड़ा सा पार्ट ब्राज़ील का जो है वो नदर्न पार्ट में लाई कर रहा है। तो यहाँ पे और भी दिया है कि ये तो हमारा हो गया। Also it lies in the western hemisphere. मैंने आपको बताया था कि ये मैप में यहाँ पे दिया है, देखो ब्राज़ील यहाँ पे वेस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई कर रहा है क्योंकि ये वेस्टर्न पार्ट है और ये eastern part. And in the northern part of South American continent. तो देखो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है कि it lies in the western hemisphere in the northern part of South American continent. तो मैं आपको इस स्टेटमेंट का मतलब बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बताया वेस्टर्न हेमिस्फीयर मतलब ब्राज़ील कहाँ पे लाई कर रहा है। देखो वेस्टर्न हेमिस्फीयर मतलब ब्राज़ील यहाँ पे लाई कर रहा है वेस्टर्न पार्ट में, ठीक है। और ये है नॉर्थ और साउथ। तो अगर हम देखेंगे तो ये है हमारा नॉर्थ अमेरिका, इस जगह को हम लोग बोलते हैं नॉर्थ अमेरिका और इस जगह को बोलते हैं साउथ अमेरिका, क्योंकि ये जो अमेरिका का कॉन्टिनेंट है ये लाई करता है नदर्न पार्ट में और ये अमेरिका का कॉन्टिनेंट लाई करता है सदर्न पार्ट में। तो ये नदर्न अमेरिका, ये सदर्न अमेरिका। तो अभी हम देखते हैं कि अगर हम जैसे हमने इंडिया को डिवाइड किया था नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में, वैसे ही अगर हम इस कॉन्टिनेंट को डिवाइड करें नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट में तो हमें दिखेगा नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ब्राज़ील नदर्न पार्ट में लाई कर रही है, हालाँकि इसका कुछ पार्ट लाई कर रहा है सदर्न में, पर हमें ये टेक्स्ट बुक में मेंशन नहीं किया है, तो हम खाली यही देखेंगे कि ये ब्राज़ील नदर्न पार्ट में लाई कर रहा है साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। कॉन्टिनेंट का नाम क्या है? साउथ अमेरिका, और इस साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट के नदर्न पार्ट में ब्राज़ील लाई कर रहा है। तो अभी आपको कन्फ्यूजन नहीं रहेगा इस स्टेटमेंट का, अब इसको अच्छे से समझ के याद करो, ठीक है। तो अभी आगे बढ़ते हैं। With the help of figure 2.2, find the extent of mainland of Brazil, fill in the degree values in blank spaces. तो हमें ये पिछली बार की तरह करना है, ये इसको देखकर, पर हमें इसको देखकर तो मालूम नहीं पड़ रहा है, इसीलिए हम कुछ वैल्यूज़ इसके लिए यहाँ पे लिख लेंगे और जो हमें याद अच्छे से रखनी है। तो Brazil lies in 5 minutes 15 degree no sorry 5 degree 15 minutes north to 33 degree 45 minute south. तो ये साउथ लैटिट्यूड्स, तो ये था हमारा लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ब्राज़ील का। और यहाँ पे मैं यहाँ का यहाँ पे लिख रहा हूँ and 34 degree 45 minute west to 73 degree 48 minute west longitude. तो ये मुझे लगता है आपने अच्छे से लिख लिया रहेगा। इसको मैं थोड़ा और क्लियरली यहाँ पे लिख देता हूँ, ये है 33 डिग्री। मुझे लगता है आपने ये नोट कर लिया रहेगा। और अभी मैं आपको ये बताता हूँ ऐसा क्या है यहाँ पे। यहाँ पे थोड़ा सा अलग दिया है, 5 degree 15 minute north to 33 degree 45 minute south. यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ कैसे आ गया मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे। तो देखो, तो देखो ये हमारा इक्वेटर यहाँ से पास हो रहा है और यहाँ पे जो स्टार्टिंग पॉइंट है ब्राज़ील का, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये, ये है 5 डिग्री 15 मिनट नॉर्थ, क्योंकि ये नदर्न हेमिस्फीयर है, ऊपर नदर्न हेमिस्फीयर नीचे सदर्न हेमिस्फीयर है। और ये एंड तो हो रहा है ये सदर्न हेमिस्फीयर में, वैसे स्टार्ट तो ये नदर्न हेमिस्फीयर में हो रहा था लेकिन एंड ये सदर्न हेमिस्फीयर में हो रहा है। इसके लिए लास्ट का ये जो है यहाँ पे लिखा हुआ है 33 degree 45 minute south latitude. तो मुझे उम्मीद है आपकी कन्फ्यूजन यहाँ से हट गई रहेगी कि यहाँ पे नॉर्थ और साउथ क्यों बदला है। और फिर, फिर अगर हम यहाँ पे अपना लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट देखें तो वो ऐसा ही रहेगा और वेस्ट रहेगा, क्योंकि ब्राज़ील वेस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई करती है, इंडिया ईस्टर्न हेमिस्फीयर में थी, इसके लिए इंडिया का, अ, वे-, ईस्ट लॉन्जिट्यूड में था, तो ब्राज़ील का वेस्ट लॉन्जिट्यूड है।
तो अगर आपको ये अभी भी थोड़ा बहुत क्लियर नहीं हुआ तो जैसे जैसे आप आ, आगे जाते जाओगे और मैप की प्रैक्टिस करते जाओगे आपको मालूम पड़ जाएगा और अच्छे से क्लियर हो जाएगा ये पूरा। तो चलो यहाँ पे हमें यहाँ पे कंप्लीट, हाँ यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ है, तो यहाँ पे मुझे लगता है आपने नोट डाउन कर लिया रहेगा। और अभी मैं आपको ब्राज़ील की नदर्न कंट्रीज़ और सीज़ के बारे में बताता हूँ। नीचे अगर हम नदर्न पार्ट में देखें तो हमें ब्राज़ील के नदर्न पार्ट में कंट्रीज़ दिख रही है, उनका नाम है French Guiana, Suriname, Guyana, Venezuela, बस इतने ही हैं हमारे नदर्न पार्ट में। नदर्न पार्ट में हमारे इतनी कंट्रीज़ है और हमें एक ओशन दिख रहा है, नॉर्थ अटलांटिक ओशन। तो फर्स्ट पार्ट में आपको ये चारों कंट्रीज़ के नाम लिखने हैं और ये ओशन का नाम लिखना है। तो चलो अभी हम लोग चलते हैं वेस्टर्न पार्ट में। तो हमें वेस्टर्न पार्ट में ब्राज़ील की कौन सी कौन सी कंट्रीज़ दिख रही है, हमें दिख रही है Colombia, Peru, Bolivia, sorry Peru यहाँ पे दो दो बार लिखा है, बोलीविया और एक और कंट्री, हम्म, यहाँ पे देखो कोलंबिया, पेरू, बोलीविया, पैराग्वे और अर्जेंटीना, ये हमें ब्राज़ील के वेस्ट में ये सारी कंट्रीज़ दिख रही है। तो आपको इन सारी कंट्रीज़ का नाम लिखना है और कोई सी या ओशन तो हमें दिख नहीं रहा है, यहाँ पे सिर्फ लैंड ही है, तो हम लोग वहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे सी और ओशन की जगह। तो ये भी हो गया। अभी सदर्न पार्ट में, ब्राज़ील के सदर्न पार्ट में हमें एक कंट्री दिख रही है जिसका नाम है उरुग्वे। तो यहाँ पे आपको सदर्न पार्ट में आपको लिखना है उरुग्वे। और ओशन देखेंगे तो हमें अटलांटिक, साउथ अटलांटिक ओशन दिख रहा है ब्राज़ील के साउथ में। तो अभी ईस्टर्न पार्ट में चलता है। ईस्टर्न पार्ट में हमें कोई भी कंट्री देखने को नहीं मिल रही है, एक भी कंट्री ईस्टर्न पार्ट में नहीं है सिर्फ, और बस हमें सिर्फ एक ओशन यहाँ पे दिख रहा है जिसका नाम है अटलांटिक ओशन। तो ईस्टर्न पार्ट में आपको सिर्फ अटलांटिक ओशन लिखना है। तो चलो यहाँ पे हमें इंडिया और ब्राज़ील के ये जो दो क्वेश्चंस थे हमें अच्छे से समझ में आ गए। मुझे उम्मीद है आपको भी अच्छे से समझा होगा। तो चलो अभी इंडिया का और ब्राज़ील का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमें कंपैरिजन किया है इंडिया का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और ब्राज़ील के हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का कंपैरिजन किया है। अगर आप इनको एक डिफरेंस बिटवीन के फॉर्मेट में लिखकर याद करना चाहते हो तो आप वैसे कर लो, या फिर ऐसे आप पैराग्राफ के फॉर्मेट में भी इनको याद कर सकते हो, क्योंकि ये कभी-कभी ऐसे डिफ्रेंशिएट में भी पूछ देता है कि differentiate between the historical background of India and Brazil, तो उसमें आपको अच्छे से लिखने आना चाहिए दोनों के बीच के डिफ्रेंशिएशन। यहाँ पे आप डिफरेंस दोनों के लिख सकते हो फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट करके, या फिर पैराग्राफ के फॉर्म में, जैसा आपको अच्छा लगे। तो यहाँ पे हम पहले देखते हैं इंडिया के बारे में क्या दिया है। India was under the British rule for almost one, one and half century. तो हमें तो पता ही है कि इंडिया पे पहले ब्रिटिशर्स का राज था, उन्होंने करीब डेढ़ सौ साल तक इंडिया पर राज किया।
यहाँ पे India got its independence in the year 1947 हमें ये डेट पता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है हमारी हिस्ट्री की। तो despite facing several problems like three wars famine situation in various part and similar other issues after independence India is a major developing country of the world. तो इंडिपेंडेंस के बाद हमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े, जैसे कि हमें तीन वॉर्स करनी पड़ी, हमें फेमाइन लाइक सिचुएशन बहुत ज़्यादा जगहों पर देखने मिली और वैसे ही सिमिलर इश्यूज़ हमारे बीच में आते गए। लेकिन तब भी इन सारे प्रॉब्लम्स को झेलने के बाद भी इंडिया वर्ल्ड की एक मेजर डेवलपिंग कंट्री है। India is considered as a global market too. तो इंडिया में ट्रेड और बिजनेस का बहुत ज़्यादा स्कोप देखा जाता है, इसके लिए इंडिया एक ग्लोबल मार्केट के रूप में भी कंसिडर किया जाता है। तो because of various economic reforms from time to time India's economic development has paced up. तो यहाँ पे क्या दिया है कि हमारी इकोनॉमी में हमेशा बदलाव आता गया है। रिफॉर्म मतलब चेंजेस, हमारी इकोनॉमी हमेशा बदलती बदलती रहती है, इसीलिए इंडिया की इकोनॉमी एक सडन बूस्टअप मिल चुका है इंडिया की इकोनॉमी को। क्योंकि हमारे इकोनॉमी में हमेशा ढेर सारे जो भी पार्टी सिस्टम तो हमारा डायनामिक है, तो जो भी नए नए लीडर्स आते हैं वो इकोनॉमी में बदलाव करते रहते हैं, जिससे हमारी इकोनॉमी बूस्टअप हो गई है। तो यहाँ पे आगे देखते क्या दिया है। The proportion of youth in India's population is high. मतलब हमारी इंडिया की पॉपुलेशन में यूथ का बहुत ज़्यादा प्रपोर्शन है। बाकी दोनों, बाकी अगर हम ओल्ड पीपल और किड्स की कंपैरिजन करें तो हमारा जो यंग यंग पीपल है उनका प्रपोर्शन बहुत ज़्यादा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है हम लोग हम लोग के कंट्री के लिए। ऐसा क्यों? क्योंकि ओल्ड पीपल तो कंट्री के लिए काम ज़्यादा कर नहीं सकते क्योंकि वो पहले से ही बूढ़े हो चुके हैं, और बच्चे तो अभी बच्चों के लिए तो कोई काम नहीं है, उनको सिर्फ हम लोग एजुकेशन ही दे सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा कौन काम कर सकता है? हमारे यंग पीपल। तो इंडिया के लिए बहुत ज़्यादा वर्किंग पॉपुलेशन है हमारे पास। कि अगर हमें लेबर चाहिए, हमें डॉक्टर्स इंजीनियर्स ढेर सारे चाहिए, तो हमें यंग पीपल के रूप में ही वो मिलेंगे। तो इसीलिए India is look upon as a young country. और यहाँ पे एक और स्टेटमेंट है, because it's, अब ये समय थोड़ा हटा देता हूँ। हम्म, तो because this forms a major part of working population. तो मैंने आपको बताया था कि सिर्फ यूथ लोग ही बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं, एक्टिवली वर्क कर सकते हैं। तो India is looked upon as a young country क्योंकि हमारे यंग पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमारा ख़त्म हो गया इंडिया का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। ये सब आपको अच्छे से याद रखना है। और ये यहाँ पे हमारा ब्राज़ील का स्टार्ट हो रहा है। For more than three centuries Brazil was under the Portuguese rule. तो जो पोर्चुगीज़ लोग थे उन्होंने ब्राज़ील पर 300 से ज़्यादा साल तक राज किया। इंडिया पर तो ब्रिटिशर्स ने सिर्फ डेढ़ सौ साल तक राज किया था, पर ब्राज़ील को पोर्चुगीज़ ने 300 साल तक रूल किया था। तो यहाँ पे हम देखते हैं Brazil gain its independence in in the year 1822। तो इंडिया को कभी अपना इंडिपेंडेंस मिला था 1947 में, ब्राज़ील को इंडिपेंडेंस मिला 1822 में। पर इसके बाद from the year 1930 to 1985 for more than a half century it was under the populist military government. मतलब कि फिफ्टी, फिफ्टी फाइव ईयर्स, मतलब more than half century Brazil एक पॉपुलिस्ट मिलिट्री गवर्नमेंट के अंडर में थी। मतलब यहाँ पे मिलिट्री गवर्नमेंट को संभालती है, यहाँ पे सरकार गिर जाती है और मिलिट्री आ जाती है उसके बाद पूरी सरकार को संभालने के लिए। और जब भी मिलिट्री आती है एक कंट्री को संभालने के लिए तो उस कंट्री की हालत बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाती है, लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरह, पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता है उस कंट्री में। तो 55 साल तक ब्राज़ील को ये झेलना पड़ा था। और फाइनली जब ईयर आया 1985 तब जाके ब्राज़ील को अपनी असली इंडिपेंडेंस मिली। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि सबसे पहले ब्राज़ील को 1822 में इंडिपेंडेंस मिली और 1930 से 1985 तक वो ये पॉपुलिस्ट मिलिट्री गवर्नमेंट के रूल में था। यहाँ पे आगे दिया है it has overcome global financial difficulties. In the late twentieth century Brazil is seen as a contributor to economic growth of the world and an important market in the future. तो जब ये लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी मतलब लेट नाइनटीन हंड्रेड्स में ब्राज़ील ने अपने ग्लोबल फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ को ओवरकम किया, मतलब कि यहाँ, अ, ये नाइनटीन एटीज़ और नाइनटीन नाइन्टीज़ के बीच में। फिर, अ, Brazil is also seen as a contributor. तो ब्राज़ील के लिए अगर हम देखें तो ब्राज़ील का टूरिज़्म बहुत ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पे अमेज़न जंगल है जिसे हर साल देखने के लिए बहुत सारे लोग जाते हैं। और, और भी अगर हम देखें तो ब्राज़ील के, अ, कॉफ़ी प्रोडक्शन और भी बहुत सारी प्रोडक्शन है ब्राज़ील की जो उसकी इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा ग्रोथ अप, ये बूस्टअप करती है। और ये जो इकोनॉमिक ग्रोथ पूरे वर्ल्ड की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूटर है। तो यहाँ पे हमारा ब्राज़ील का भी पार्ट हो गया। तो आपको ये दोनों पार्ट अच्छे से याद रखने हैं, historical background of India and Brazil, दोनों आपको अच्छे से याद रखने हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या दिया है, एक छोटी सी एक्टिविटी है यहाँ पे, show, show the following elements in figure 2.3। तो नीचे जो हमें फिगर दिया हुआ है उसके अंदर हम लोग को ये सारी चीज़ें दिखानी है। Name all the continents, colour Brazil and India using different colours and name them, फिर draw equator on the map and write its value in degrees, फिर show the symbol for direction. तो हमें ये चारों चीज़ को डिनोट करना है। अगर आपको ये एक्टिविटी करना है तो कर लो, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है ये। तो ये हमारा वर्ल्ड मैप यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या बोला था, यहाँ पे हमें बोला था name all the continents and oceans of the world. तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले ओशंस मार्क कर लेते हैं। यहाँ पे हमारा पैसिफिक ओशन, ये हमारा पैसिफिक ओशन, यहाँ पे हमारा अटलांटिक ओशन, ये पूरा का पूरा पार्ट यहाँ पे भी अटलांटिक ओशन फैला हुआ है। यहाँ पे इंडिया के यहाँ है इंडियन ओशन, यहाँ पे है सदर्न ओशन, और यहाँ पे फिर से एक बार पैसिफिक ओशन है हमारा। यहाँ पे फिर से एक बार पैसिफिक ओशन, और यहाँ पे हमारा लास्ट आर्कटिक ओशन। तो मुझे लगता है आपने ओशंस के नाम नोट कर लिए रहेंगे। मैं इनके नाम हटा के अभी कॉन्टिनेंट्स के नाम लिखता हूँ। तो यहाँ पे लिखते हैं, ये हमारा northern America, sorry North America, North American continent, ये हमारा साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट। तो मैंने आपको बताया साउथ क्यों बोला जाता है, ये नदर्न पार्ट में इसके लिए नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, ये साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट क्योंकि ये सदर्न पार्ट में इक्वेटर के। तो और ये है हमारा, देखो इतना जो पार्ट है यहाँ, इतना पार्ट ये जो है इसे हम बोलते हैं एशिया। तो टोटल कितने सात कॉन्टिनेंट होते हैं, जिसमें से हम लोग ने तीन को मार्क कर लिया है। अभी यहाँ पे एक और है, इसे हम बोलते हैं यूरोप। यहाँ पे सारी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, जैसे कि लंदन, इंग्लैंड, जर्मनी, ये सब कंट्रीज़ यूरोप में पड़ते हैं। ये हमारा अफ्रीका, ये है ऑस्ट्रेलिया। तो अगर यहाँ पे आप देखोगे हमें दिखेगा कि टोटल तो पूरे वर्ल्ड में सात कॉन्टिनेंट होते हैं, पर हमें सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे छः ही कॉन्टिनेंट है। यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, सिर्फ और सिर्फ छः ही कॉन्टिनेंट्स है। तो एक और कॉन्टिनेंट हमें यहाँ पे दिया नहीं है, हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पे। हाँ, तो इस कॉन्टिनेंट को बोलते हैं एंटार्क्टिका। देखो यहाँ पे सारे कॉन्टिनेंट्स के नाम भी हो गए। तो अभी इसके बाद हमें क्या बोला था, कॉन्टिनेंट्स और ओशंस के नाम के बाद हमें दिया था कि हमें ब्राज़ील और इंडिया को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के साथ कलर करना है, इनको नेम भी करना है। तो देखो हम यहाँ पे पहले नेम कर देते हैं। यहाँ पे ये है ब्राज़ील और यहाँ पे है इंडिया, और हमें इसको कलर करने भी बोला है। तो हम लोग पहले ना इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। हम्म। अभी ठीक है, अभी डिफरेंट डिफरेंट कलर से इनको कलर भी करने बोला है। तो मैं ब्राज़ील को रेड में कर देता हूँ, तो मैं सिर्फ ऐसे ही मार्क कर रहा हूँ, आपको अगर करना है तो आप अच्छे से कलर कर लो। और अभी इंडिया को मैं ग्रीन में कर देता हूँ, यहाँ पे है इंडिया, तो मुझे लगता है ये भी आपको दिख गया रहेगा। और इसके बाद हमें दिया है कि हमें इक्वेटर ड्रॉ करना है, हमें यहाँ इसमें इक्वेटर ड्रॉ करना है, उसकी वैल्यू लिखनी है। तो यहाँ से जा रहा है हमारा इक्वेटर इन दोनों के बीच में से, यहाँ 23 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ और 23 डिग्री 30 मिनट साउथ के एकदम बीच में से जा रहा है हमारा इक्वेटर, जिसका वैल्यू है 0 डिग्री। देखो ये ब्राज़ील के यहाँ से पास हो रहा है और इंडिया के सदर्न पार्ट से पास हो रहा है, पर इंडिया से पास नहीं हो रहा है। तो हम लोग ने थर्ड, थर्ड क्वेश्चन भी कर लिया जिसमें हमें इक्वेटर ड्रॉ करना था और इसकी वैल्यूज़ लिखनी थी। अभी हमें तो यहाँ पे हमने इक्वेटर ड्रॉ कर लिया और इसकी वैल्यूज़ भी लिख ली है डिग्रीज में, जो, जो कि है 0 डिग्री। तो अभी लास्ट है हमारा क्वेश्चन जिसमें हमें डायरेक्शंस बतानी है। तो ये है हमारा सिंबल डायरेक्शन के लिए, यहाँ पे ये हमारा नॉर्थ, इसको आप ये राइट हैंड साइड में भी कर सकते हो या ऊपर भी आप इसको लिख सकते हो। ये नॉर्थ, ये है साउथ, ये है वेस्ट और ये ईस्ट। तो ये आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए ताकि आप अच्छे से मैप मार्किंग पर कर। चलो इस लास्ट एक्टिविटी के साथ मुझे लगता है हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो अगर आपको कलर्स ऑफ बोथ ये आपको रीड करना है तो आप इसको कर सकते हो। तो भी इनमें से जो जो क्वेश्चन, अ, है, अ, जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं मैं आपको वो करवा देता हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है out of both the countries that you have coloured which countries larger. तो आपको ऐसे पूछ सकता है which countries larger, India और ब्राज़ील, तो आप यहाँ पे लिखोगे ब्राज़ील, इसका आंसर है ब्राज़ील। फिर which country has the larger latitudinal extent, तो उसमें भी हमारे पास ब्राज़ील ही है, यहाँ पे हमें दिया हुआ है। तो अभी थर्ड क्वेश्चन क्या है, how do the location of Brazil and India differ in the term of the position of respective countries. तो यहाँ पे आप लिखोगे ब्राज़ील, यहाँ पे मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, नहीं जानता पूरा ही लिखते हैं, ब्राज़ील लाइस इन, हमें कॉन्टिनेंट के रिस्पेक्ट में लिखा है तो हम लोग लिखेंगे in the northern part of South American continent, South American continent, क्योंकि वो ब्राज़ील कि, किस, अ, कॉन्टिनेंट में लाई करती है, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट, और कौन से उसके कौन से पार्ट में, नदर्न पार्ट में। तो हम लिखेंगे Brazil lies in the northern part of South American continent. तो अभी हम इंडिया का लिखेंगे, इंडिया कहाँ पे लाई करती है, whereas India lies in the southern part of Asian continent. तो एशियन कॉन्टिनेंट के सदर्न पार्ट में हमारा इंडिया लाई करता है। तो ये, ये दो स्टेटमेंट आपको लिखने हैं उस आंसर में, ये थर्ड आंसर में। तो how many states does each of the countries have? तो ब्राज़ील के पास है हमारे 26 स्टेट्स और इंडिया के पास है 28 स्टेट और 8 यूनियन टेरिटरीज, यूटी मतलब यूनियन टेरिटरी। तो चलो यहाँ पे ये जो लास्ट के दो क्वेश्चन है ये तो आपके एक्टिविटी के, ये आपको एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगर आपको इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स चाहिए तो आप हमारे वीडियो को चेकआउट करो। तो हमने इस पूरी Geography के बुक के सॉल्यूशंस भी अपने चैनल पे दिए हैं। तो अगर मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको अच्छे से कोशिश की ये सारे सारे के सारे कंसेप्ट पढ़ाने की और आपको ये समझा भी रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।